हेलो इस्टुएंट्स एक कॉंप्रिहेंशन बेस्ट नुमेरिकल आपके सामने हिट हो रहा है तो थोड़ा सा इसको देखिए तो कॉंप्रिहेंशन है ना टू है यह 20 से 22 तक मतलब लगभग तीन कोशन इसमें पूछे गए और भी मल्टिपल कोशन बन सकते हैं लेकिन बात कर रहा है किसकी ब्लॉक की बात कर रहा है यह वाला ब्लॉक है आने स्मूथ लांग प्लंक लांग प्लंक जो जिसका मास 10 kg यह बहुत लंबा है यह बहुत लंबा है यह रोड यह कुछ भी एक प्लंक हो सकता है एक पट्रा हो सकता है प्लाई है इस टाइप से कुछ यह which is also pulled by horizontal force f और इसको हम horizontal force f से क्या कर रहे हैं? पूल कर रहे हैं यह न, where t in second f in newtons then the initial velocity of plunk is zero यह न, initial kinetic energy is also zero तो work energy theorem या, है न work power energy से भी कर सकते हैं लेकिन अभी NLM का दोर चल रहा है तो मैं उसी चीश को आपको practice करा रहा हूँ और इसके corresponding तीन question दे रखें तो एक एक करके solve करते चलिए तो यह मैंने इसको draw कर दिया है यह 1 kg का block है और इसके उपर plank है यह 10 kg का plank है, ठीक है? यह 10 kg का plank है तो as per question इसने कहा है कि the displacement of 1 kg block है न, with respect to the plank और at an instant when the both block have same velocity तो सबसे पहले f equal to email लगा देते हैं, यह तो सदावार तरीका है अब सारी surface कैसी smooth है, है न, कोई किसी पर friction force apply नहीं कर पा रहा है तो हम individual block को मान लेते हैं हाँ, यह normal reaction लगा रहा होगा block plank पर, लेकिन उसका work done zero होगा, वो कोई इसके है न, force में contribute करेगा ही नहीं, तो उसको हम neglect कर रहे हैं, तो यहां पर कितना आ जागे f equal to, f कितना लगा है, 10t already कहा गया है question में, यह 10t mass में, है न, अभी जो बात कर रहा हूँ, for plank बात कर रहा हूँ किस के लिए बात कर रहा हूँ, for plank बात कर रहा हूँ, तो plank का mass 10 a, तो यहां से a की value मेरे पास आ जाती है, nothing but t यह equation number बना चुकी है है न, या अभी इसको equation number और इसी को अगर में, है न, integrate करता हूँ, तो या इसको किस format में लिख सकते है, dv by dt into t, और यहीं से आप क्या लिखेंगे, dv integration और यह आ जागा, t into dt, again integration, तो यहां से v मुझे मिल रही कितना, t into dt तो इसका integration t square by 2, यह equation number 2 में नाम दे दिया, है न, क्योंकि initial velocity 0 है, तो ultimately में लिमिट लगाना उचित समझा ही नहीं, महीं से यह चीज आ गया, हलांकि आपको limit वाला case भी consider कर जाना चाहिए, अब यह आया 2, तो अब यहां से dx का integration लगाना है t square by 2 into dt, और यह भी, तो यहां से मेरे पास displacement आजाएगा, x आप plank का displacement आजाएगा, कितना आजाएगा, tq by 3, तो यह 6 हो जाएगा, है न, यह आपके पास equation number 3 आ चुकी है, तो यह plank के बारे में बात करी में, चलिए, इतना अनेक बात, अब मैं बात कर रहा हूँ, आपसे far plank, sorry, far block, plank की तो बात होगी, है न, block की अगर मैं बात करें तो, block की velocity कितनी दे रखी, velocity आप block आपको दे रखा है 2, तो इसको again integrate करेंगे, तो क्या मिल जाएगा displacement, यानि x आप block कीतना हो जागा, टूटी हो जागा, simple, ये equation number fourth में ने दे दी, है न, ये equation number fourth में ने दे दी, तो ये वाली कहनियां आपको पता होनी चाहिए, किसे पता होने चाहिए, अभी हाल हमने करी, अब पहले वाले question को देख लो, पहले वाले question क्या बोल रहा है, जी, पहले वाला question बोल रहा है, या 20 number question बोल रहा है, the displacement of 1 kg block, with respect to plank, displacement of 1 kg block, with respect to plank, है न, at instant when the both velocity is same, है न, both velocity is same, same कब हो रही है, दोनों की velocity, किसकी plank की और, इसकी अपना, block की, तो block की velocity मैंने already कितने निकाल रही है, 2 है, जो की question में दी गई है, तो vb equal to velocity of plank, तो यहां से time की value मैं पास निकलेगी, तो उसको निकालते हैं पहले, चले, तो आपके पास block की velocity, 2 दे रखी है, यह 2 लिग दिया, मैंने, plank की velocity already, यह निकाली कितनी, t square by 2, तो यहां से t की value कितनी है, 2, 2 से multiply हुआ, और t square equal to कितना आ गया, 4 आ गया, तो t की value plus minus minus, तो discard कर देते हैं, 2 second, यह 2 second वो time है, यह 2 second वो time है, जब इसकी velocity same होगी, लेकिन question यह नहीं है, जब velocity same हो, तब उसमें displacement पूछा है, तो हम relative है ना, displacement की बात कर रहे है, तो यहां मैं क्या लिखूँगा, displacement of block with respect to plank, तो यहां पर मैं क्या कर दूँगा, 2 t, यह किसका displacement है, block का minus velocity, या displacement of plank, not velocity, तो displacement of plank कितना है, निकाला, कहा निकाला, यह वाला निकाला, मैंने देखो, xp, xp आपके पास कितना निकाला है, है ना, यह कितना आगया, t cube, by 6 आगया, तो इसको simplify करेंगे, t cube कितनी रखनी, 4 रखनी, तो यह आगया, 2 into 2, minus 2 का cube, by 6, तो यह आजागा, 4 minus 8 by 6, तो यह, 6 for 24, minus 8, तो यह आपके पास आगया, 16 by 6, further simplify करेंगे, तो यह आजागा, 8 by 3 क्या, meter, तो यह वो है, है ना, relatively की बात कर रहें, तो 8 by 3, उस option में match, तो अभी जो displacement निकाला, x की value कितनी निकाले पर ने, 8 by 3, which option, c option correct है, इसका, ठीक है, और दूसरा question देखना है, कि the time, which the displacement of block and plank with respect to ground, इस सेम, दोनों को सेम कर देना है, तो एस पर question समझते हैं, कि displacement of block will be equal to कितना, displacement of plank, है ना, तो displacement of block कितना निकाल रखा, यह आपके सामने है, xb, जो कि 2t के बराबर है, equal to, आपके पास xb कितना है, xb यह वाला निकाला है, है ना, t cube by 6, 6, t cube by 6, तो, अब यहां, यहां कहा भी question में, बड़ा important बात है, कि t not equal to 0 पे बात करनी आपको, है ना, तो जब ऐसा किया गाए, तो, इसके दो parameter आएंगे, कौन-कौन से, तो, t minus t square by 6 equal to 0, अगर इसको लेंगे, तो, एक तो, t की value, 0 आजाएगी, है ना, तो, यह तो consider नहीं करना, आपको, और यहां से आजाएगी, t square by 6 equal to 2, तो, यहां से, t square की value कितनी आजाएगी, 12 आजाएगी, है ना, और, t की value कितनी आजाएगी, root under 12, आजाएगी, और root under 12, को क्या लिख सकते हैं, आप, simply, तो, root under 12, को, यहां में simplify करता हूँ, और इसको में लिख सकता हूँ, 2 root 3 second, तो, यह वो time होगा, जब 2 root 3 second, which option आपको देख रहा है, 2 root 3 second, तो, इसका B option आजाएगी, अब अपन करते हैं, 22 वाले question, अब, finally question पढ़ते हैं, तो, आपके पास, यह क्या कहा है, कि relative velocity of the plank, with respect to ground, relative velocity, आपको find करनी है, when the acceleration is 4, acceleration of plank, के लिए formula कौन सा लगाया था, आपके सामने है, यह वाला निकाल, तो, acceleration of plank, कितना दिया है, 4 दिया है, और यह T के बराबर, तो, यहां से मुझे T की value, कितनी मिल गई, 4 second मिल गई, yes or no, यह जैसे ही, आपको 4 second मिलती है, अब आपसे आगे क्या पुछाए था, relative velocity of plank, with respect to block, plank की, तो, relative velocity, है ना, not displacement, velocity, तो, velocity कितनी होगी, किसकी, velocity of plank, minus velocity of block, है ना, तो, यह निकालना है, तो, यहां से क्या लिख दोगे, velocity of plank, with respect to block, तो, plank की कितनी है, आपके सामने, दिख रही, plank की speed कितनी आ रही, यह यहां दिख रही हुई, vp, तो, यह आ रही है, आपके पास, t square by 2, minus, vb कितना आया, vb, vb अलिटी 2 दे ही रखा है, यहां देखो, यहां भी दे रखा है, दो, तो, यह, minus 2 लिए लिख दिया, अब आप देखिए, t की value, यहां कितनी रखोगे, यहां रखोगे, 4, तो, यह आ जाएगा, 16, 4 का, square कितना आ जाए, 16 by 2, minus 2, तो, यहां आप further calculate करेंगे, velocity of, plank with respect to block, कितनी आ जाएगी, 8, 8 minus 2, तो कितना आ जाएगा, 6 meter per second, square, which option, 6 meter per second, square, तो, आपके पास, आजाएगा, C option, तो, इस type से मेंने, 3 question आपको calculate करेंगे, बता है, और भी, से related कई चीज़ी है, लेकिन, इतना है, तो, आप रहिएगा, मिलते हैं, अगले वीडियो में,